उत्तर प्रदेश के बलिया में जबरन वसूली के रैकेट का भांडा फोड हुआ है मामले में शामिल 18 पुलिस कर्मियों को सस्पेंड कर दिया गया है इसके अलावा 16 लोगों को अरेस्ट किया गया है अब मामले में CM योगी आधित्यनाद की एंट्री हो गई है उन्होंने के इसकी रिपोर्ट के आधार पर कई अफसरों का ट्रांसफर कर दिया है कुछ पुलिस कर्मियों की संपत्ति की जाच के आदेश भी दे दिये है आरोपे की पुलिस वाले ब्रोकर के साथ मिलकर बिहार से आने वाले ट्रक ड्राइवरों से पैसे एड़ते थे 24 जुलाई को अभी को रंगे हाथों पकड़ा गया